नमश्कार आप देख रहे हैं प्राइम टीवी और मैं हूँ आपके साथ नंदिनी आदो सुप्रीम कोट में दिल्ली सरकार के पक्ष में आज एक एतिहासिक फैसला किया है पतादे की सुप्रीम कोट की तरफ से आम आदमी पार्टी को आठ साल बाद दिल्ली में अफसरों के ट्रांसपर पोस्टिंग के अधिकार को लेकर विवात फैसला सुनाया है जोसे लेकर आज लखनओ के पार्टी कार्याले पर प्रेस कॉन्फरेंस रखी गई जोरान वैवा, महिश्वरी और अंचू भट ने इस मुद्दे पर प्राइम टीवी के समाधाता से एक खास बादचीत की है लंबे सल्बे समय से आम आदमी पार्टी अधालती लडाईयां लड़ रही थी जिसके क्रम में आज एक इतना बड़ा इतिहासी फैसला सुप्रीम कोर्ट की समविधान पीठ ने मानी अचीज जस्टिस चंद्रसूर जी के अध्यक्ष्टा में दिया जिससे यह एख़ाद हुआ कि लोगतंत्र अभी जिन्दा है और इस देश को लोगतंत्र से ही चलाया जा सकता है ना कि डिक्टेटर से चुनाओ कराय मत प्रतिशत अच्छा रहे लोगों को मद्दान में भागिदारी जादा करे अगर वो इस चीज में फेल हो रहा है तो सभी राजनतिक दलों की सर्दली बैठक होनी चाहिए और जरूरत पढ़ने पर जो हमारा एलक्षन के मिल्सन्ट responded करने की जरूरत क्योंकि हम लगाताहि यह देखते आया है तो ऑधकी कोई Guard कर लेता दे कर पाता है कि डिली सरकार के लिए आज एक इतिहासिक दिन हंजी हाँ आज सुक्रीम कोट आठ साल बाद सर्विसेस का अधिकार जो है दिल्ली सरकार के हक में दिया है और इसी मुद्दे पर प्रेस कॉंफरेंस आज उत्तर प्रदेश में आज रखा गया था तो आए जानते हैं कि आज इस फैसले से जो निहा के पार्टी है वो कितने खुशे और पर क्या कहना चाहेंगे अंजु क्या कहना चाहेंगी आप दिल्ली सरकार के लिए आज एक बहुत ही बड़ी खुशी की दिन है सर्विसेस का जो अधिकार है आवनी पार्टी की हक में आया है क्या कहना चाहेंगी इस फैसले आज जब हमें बिना रोक्टो काम करने का मौका मिलेगा तो मुझसे सौ गुना जादा रेजल्ट देंगे तो मैं इसके लिए पूरे दिल्ली वासियों को बढ़ाई देना चाहूंगी और आम आदमी पार्टी के लिए तो बहुत ही ज़ादा खुशी की बात है हमें तमाम जिसे पैसे मिलते थे काम करने के लिए बस के लिए स्कूल के लिए लेकिन अधिकारियों पे दबाव डालके केंद्र सरकार उसको हटा देती थी अब क्या भैसला होने आज सभी सचिवाले में आज बैठक भी बुलाएं हैं के जृवाल जी तो अस पर क्या कहना चाहेंगे कैसे खुशी आप लोका है और आठ सल बाद यह तिहासिक जीत मिली है उस पर आप क्या कहना है देखे दिली की जनता के लिए बहुत बड़ा देने आज उन्होंने अपनी सरकार तो बनाई लेकिन उस जनता को पीड़ा देने के लिए उस सरकार को काम नहीं करने देते थे तो जब किसी सरकार को आप काम नहीं करने दोगे फसाओगे तो प्रभाव किस पर पढ़ेगा लोगों पर पढ़ेगा लोगों के छोटे मुटे काम नहीं होंगे उनका मोहला क्लिनिक में इलाज रुकेगा उनके बच्चों की पढ़ाई रुकेगी बुजरुगों की पेंशन रुकेगी ये लोग इस नीचता की हद तक उतर गए थे कि इन्होंने बुजरुगों की पेंशन के पैसे भी रोग दिये थे और बच्चों के आंगनवाडी के पैसे रोग दिये थे योगशाला जो बुजरुगों के काम आती है दिल्ली में जो फ्री योगशाला चलाते थे उसके पैसे रोग दिये थे मोहला क्लिनिक में आने वाली दवाईयों के पैसे रोग दिये थे यानि समझ लीजे कि ये पूरी तरह से दिल्ली को कॉलाप्स कर देने की साज़िश थी दो करोड लोगों के वोट बजट सबको धता बताते हुए प्रधान मंत्री मनमानी कर रह और LG का काम है उसका आदेश मानना और उस आदेश का अनुपालन बस करना तो बस ये कोडिनेशन आज के बाद में इसी ओर्डर में चले हमें उम्मीद है ये कोई नई साज़िश ना रचे सुप्रीम कोर्ट का बहुत बहुत धन्यवाद कि आज उन्होंने लोग तंत्र में के लिए बहुत बड़ा दिन एक दिखाया और ये भी उम्मीद जगाई है कि कम से कम एक संस्था अभी भी है जहां उम्मीद की जा सकती है तो इसके लिए ही आज ये प्रिस्वारता हमें की कि आपको वोट देने से रोका गया तो आप मेर प्रत्यासी थी आपको उसी टाइम आप उस पे करवाई करना चाहिए निर्वाचन आयोग से जाके बात करना चाहिए उनके अब तमाम ऐसे चीखे कि आप खुद एक प्रत्यासी थी जी बलकुल मैं ये कहना चाहूंगे कि वोटिंग से मुझे रोका जरूर गया लेकिन मेरे मेर प्रत्यासी बताने के बाद उन्होंने मुझे वोटिंग करा दी तो वहाँ पे विवाद करने का कोई मुद्दा उठता नहीं है साथी साथ मैं आपको बताना चाहूंगे कि जुद उनको भेजा जा रहा है वापस तो मेरी लड़ाई अपनी एक की छोड़के उन डेर सो डाई सो लोगों के लिए थी जो जादा जरूरी था कि वोट कर पाएं क्योंकि वो सुबह सदूप में खड़े थे तो मुझे वहाँ से तुरन निकलना पड़ा पुराने लखन कर दिया है कारण क्या है नहीं पता तो ये मुद्दे उठाने में लेट इसलिए हो रहा था क्योंकि वो जो करवाही हम चाहा रहे थे कि हो जाए वो लोग जो डेर सो डाई सो लोगे खड़े हैं उनका वोट पड़ जाए पहले वो ज़रूरी थे मेरा मुद्दा उतना इस बार बहुत कम वोटिंग पड़ा है तो इसका कारण क्या हो सकता है क्योंकि पूरा इस बार निकाय चुनाओ जो है लोग सभा की लिटमस पेपर के तरफ देखा जा रहा था पूरी पार्टी जोरो सो से निकाय चुनाओ के त्यारी कर रही थी लेकिन इतना कम वोट ये क अजबा निर्वाचन आयोग है चुनाओ आयोग के जो अधिकारी है वो ये भूल गया है कि उनकी ड्यूटी लोगतंत्र के लिए है वो कमल का फूल पकड़ के चल रहे है उनको ये शरम नहीं आती कि वोटर लिस्ट में नाम होने के बावजूद वो एक प्रत्याशी को लो है वो डिसाइड करेगा कि मैं नाम दे दूँगा तो ये वोट डाले ना डाले तो तमाशा हो रहा है तो उस से उस के खिलाफ और उस आदमी को किस ने ये आदेश दिये ये पूरी चेन के खिलाफ एफ यार कायम करके इनको जेल के अंदर पिजा जाना चाहिए इसमें अग जायकी का चुनाओं में कोई श्रिलंका वाला के वोट डालता है मैं नागरी कूं मैं ही रहता हूं मुझे ही वोट डालने मुझे ही अपने प्रतिनिदी चुनने एक लिस्ट हुनी चीए तो सारी पाटियों की यही है कि हमारे साथ धाग निकिया गया तो इस पर कारवाई क जिस दिन कारवाई करेंगे तो खुद को जेल थोड़ी भेज देंगे अपने आपको जेल बेजने के लिए कोई कारवाई नहीं करता जिस दिन बीजेपी किताब का एक भी पन्ना खोल दीजे क्राइमी क्राइम गडबड़ गोटाले गोटाले निकल के आ जाएंगे इसका तरीका यही है कि इनको हर तरफ से जो इन्होंने लोकतंत्रिक संस्थाओं को भी कमजोर कर दिया है तो दिल्ली में जो आफ हैसले आया ना तो कोट से थोड़ी बहुत उम्मीद है जगी है यह वोटरले इसके दानलेवाजी को लेकर हमें कोट जाना पड़ा तो अधरवाई जो 30 करोड का जो बाते जो महल दिखाया जा रहा है कि जवाल जी का जो तो इस पर आप क्या कहना चाहेंगे कि पूरा जंता जो है वो कह रहे है कि आम आदमी पार्टी है है आम आदमी है वो तो जनता बसा अप्रों से यही सवाल पूछना चाह जा Buddhist कि आ चाही है कि आखिर ये कहां से आया और इतना जो महल दिखा जरुज रहे क्या है ये तो ये सवाल सबसे ज़्यादा जरूरी है, और लोगों को इसका जवाब जानना भी भूज़ेंगी, यह सबसे पहली बात तो यह है, कि वो महल सरकारी घर है, जिसको आप महल कह लीजे, अगर आप उसको मीडिया में लिखेंगे महल तो वो महल है, अगर तो घर है, मोधी जो के देंगे कुटिया बना ये तो कुटिया मान ली जाएगी तो कुल मिला की यह है कि यह जो बना है यह पी डबलूडी के द्वारा बनाया गया दिल्ली सरकार की प्रॉपटी है उसको बनाया गया है इस बारे में दिल्ली के हजारों लोगों से बातचीत की गई कि यह इसके ब को लेके जाएंगे अपने साथ में वह घर तो जब अगला मुख्यमंत्री अगर मैं तो कहता हूं बीजे प्याले हमको हरा दें अपने मुख्यमंत्री को उसमें रखे 45 करोड नहीं दो पंतालीस हजार करोड का बना ले लेकिन पब्लिक को पब्लिक का हक तो पहले दो उसके ट अपने मुख्यमंत्रीन आठ हजार करोड का जहाज खरीदा था जब कोविड में लोग मर रहे थे तो परसीटमोल हमारे पास नहीं देखिए जो वह प्रॉपटी थी उसका प्रॉब्लम यह था कि वह ब्रिटेशन स्टाइम का एक घर था जिसकी च्छत के दो कमरों की च्छ अपना जो यह सरकारी बंगला है इसको रेनिवेट कि इसी की कोस्ट बताई जा रही है इस नथिंग परसनल अगर होता थे बीजेपी अले अब तक दस एफ आयार कर चुके होते और अब तक अरेस्ट कर चुके होते हैं मैम आप एक मेर प्रत्यासी हैं और उत्तर प्रदेश में अब ऐसी क्या समस्या है जिससे लेकर आप बदलना चाहेंगी और उसे आगे और बढ़ाना चाहिए उसे बदलना से सिक्षा हो गया यहां पर विजली पानी से तमाम ऐसी समस्या है आप जनता के तो क्या-क्या बदलना चाहेंगी जी मुझे तो लगता है कि उत्तर प्र गड़े हो, आवारा पशु हो, अतिकरमन हो, ट्राफिक हो, भिक्षा वृत्ती हो, चाहे आपके ये डग स्पॉर्स हो महिलाओं के लिए सुरक्षा का कोई पॉइंट नहीं है, चाहे वो टॉयलिट्स पिंग टॉयलिट्स बनाए गए हैं, संचालित नहीं है, वो हमारे जो व प्रतिनिदी चुने जाएंगे, क्योंकि ये बिलकुल माइक्रो लेवल का चुनाव है, बीजेपी कुड़े के धेर बैठकर ये चुनाव लड़ रही है, और ये कुड़े के धेर उनी के बनाए हुए है, हम उस कुड़े के धेर की सफाई की बात कर रहे हैं, कोई भी पबलिक का आगमी ना, कोई भी आम इनसान आप हो मैं हूँ, कुड़े में रहना नहीं चाहता बीजेपी का तो कमल कीचड़ में खिलता है, उन्हें बड़ा कमफटेबल है, कीचड़ी फैला रहे तो अपना चलता रहेगा, तो अच्छा रिस्पॉंस मिलेगा, हम मुद्धों पर लड़े हैं, और मुद्धों का जवाब जनता ने वोट के दम पर हमें दिया होगा, हमें तो आपने देखा ये थे हमारे साथ वैवो महसुरे जी और जो मेर प्रत्याशी अंजु भड़ जी उनका साफतर पर कहना है कि इस पर निकाय चुनाव में अच्छा प्रदर्शन हुआ है, कही ना कहीं हम अपना सरकारिस पर ला सकते हैं, और तमाम ऐसी चीजे हैं जिस पर हम बदलाव करेंगे, उसे रेनुएट करेंगे, वही आज आमादनी पार्टी के लिए के अतिहासिक दिन है, जो सर्विसिस का पूरा, जो उनका हक जो है, जो सुप्रीम कोरून के साथ फैसला सुनाया है, तो इसके लिए आमादनी पार्टी के आज बहुत ही महत्तोपूर तो इस कबर में बस सतना ही देश जुनिया की तमाम ख़बरों के लिए देखते रहे हैं प्राइम टीवी आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोका